Ruchira भाग तीन।
Ruchira तृतीयो भागः अष्टमवर्गाय संस्कृतपाठ्यपुस्तकम्।
पृष्ठ संख्या चौरानवे। चतुर्दशः पाठः। Aryabhatah. भारतवर्ष की अमूल्य निधि है ज्ञान विज्ञान की सुदीर्घ परंपरा। इस परंपरा को संपोषित किया प्रबुद्ध मनीषियों ने। इन्हीं मनीषियों में अग्रगण्य थे Aryabhatah. दशमलव पद्धति आदि के प्रारंभिक प्रयोक्ता Aryabhatah ने गणित को नई दिशा दी। इन्हें एवं इनके प्रवर्तित सिद्धांतों को तत्कालीन रूढ़िवादियों का विरोध झेलना पड़ा। वस्तुतः गणित को विज्ञान बनाने वाले तथा गणितीय गणना पद्धति के द्वारा आकाशीय पिंडों की गति का प्रवर्तन करने वाले ये प्रथम आचार्य थे। आचार्य Aryabhatah के इसी वैदुष्य का उद्घाटन प्रस्तुत पाठ में किया गया है।
पाठ इस प्रकार है। पूर्व दिशायाम् उदेति सूर्यः, पश्चिम दिशायां च अस्तं गच्छति इति दृश्यते हि लोके। परं न अनेन अवबोध्यमस्ति यत् सूर्यो गतिशील इति। सूर्योचलः पृथिवी च चला, या स्वकीये अक्षे घूर्णति इति साम्प्रतं सुस्थापितः सिद्धान्तः। सिद्धान्तोऽयं प्राथम्येन येन प्रवर्तितः स आसीत् महान् गणितज्ञः ज्योतिर्विच्च Aryabhatah. पृथिवी स्थिरा वर्तते इति परम्परया प्रचलिता रूढिः तेन प्रत्यादिष्टा। तेन उदाहृतं यत् गतिशीलायां नौकायाम् उपविष्टः मानवः नौकां स्थिरामनुभवति, अन्यान् च पदार्थान् गतिशीलान् अवगच्छति। एवमेव गतिशीलायां पृथिव्याम् अवस्थितः मानवः पृथिवीं स्थिरामनुभवति, सूर्यादिग्रहान् च गतिशीलान् वेत्ति। षट्सप्तत्यधिक चतुःशततमे ख्रीस्ताब्दे Aryabhatah जन्म लब्धवानिति तेनैव विरचिते आर्यभटीयम् इत्यस्मिन् ग्रन्थे उल्लिखितम्। ग्रन्थोऽयं तेन त्रयोविंशतितमे वयसि विरचितः।
पृष्ठ संख्या पंचानवे।
ऐतिहासिक स्रोतोभिः ज्ञायते यत् पाटलिपुत्रं निकषा Aryabhatah स्य वेधशाला आसीत्। अनेन इदम् अनुमीयते यत् तस्य कर्मभूमिः पाटलिपुत्रमेव आसीत्। Aryabhatah स्य योगदानं गणितज्योतिषा सम्बद्धं वर्तते, यत्र संख्यानाम् आकलनं महत्त्वम् आदधाति। Aryabhatah फलितज्योतिषशास्त्रे न विश्वसिति स्म। गणितीयपद्धत्या कृतम् आकलनम् आधृत्य एव तेन प्रतिपादितं यद् ग्रहणे राहुकेतुनामकौ दानवौ नास्ति कारणम्। तत्र तु सूर्यचन्द्रपृथिवी इति त्रीणि एव कारणानि। सूर्यं परितः भ्रमन्त्याः पृथिव्याः चन्द्रस्य परिक्रमापथेन संयोगात् ग्रहणं भवति। यदा पृथिव्याः छायापातेन चन्द्रस्य प्रकाशः अवरुध्यते तदा चन्द्रग्रहणं भवति। तथैव पृथ्वीसूर्ययोः मध्ये समागतस्य चन्द्रस्य छायापातेन सूर्यग्रहणं दृश्यते। समाजे नूतनानां विचाराणां स्वीकारे प्रायः सामान्यजनाः काठिन्यमनुभवन्ति। भारतीयज्योतिःशास्त्रे तथैव Aryabhatah स्यापि विरोधः अभवत्। तस्य सिद्धान्ताः उपेक्षिताः। स पण्डितं मन्यानाम् उपहासपात्रं जातः। पुनरपि तस्य दृष्टिः कालातिगामिनी दृष्टा। आधुनिकैः वैज्ञानिकैः तस्मिन् तस्य च सिद्धान्ते समादरः प्रकटितः। अस्मादेव कारणात् अस्माकं प्रथमोपग्रहस्य नाम Aryabhatah इति कृतम्। वस्तुतः भारतीयायाः गणितपरम्परायाः अथ च विज्ञानपरम्परायाः असौ एकः शिखरपुरुषः आसीत्।
पृष्ठ संख्या छियानवे। शब्दार्थाः।
लोके
संसार में
अवबोध्यम्।
समझने योग्य या जानने योग्य या जानना चाहिए।
अचलः।
स्थिर या गतिहीन।
चला।
अस्थिर या गतिशील।
स्वकीये।
अपने।
अक्षे।
धुरी पर।
घूर्णति।
घूमती है।
सुस्थापितः।
भली भांति स्थापित।
प्राथम्येन।
सर्वप्रथम।
ज्योतिर्विद्।
ज्योतिषी।
रूढिः।
प्रचलित प्रथा या रिवाज।
प्रत्यादिष्टा। प्रति जमा आदिष्टा।
खंडन किया।
ख्रिस्ताब्दे। ख्रिस्त जमा अब्दे।
ईस्वी में।
षट्सप्ततिः।
छिहत्तर।
वयसि।
आयु में या अवस्था में या उम्र में।
निकषा।
निकट।
वेधशाला।
ग्रह या नक्षत्रों को जानने की प्रयोगशाला।
आकलनम।
गणना।
आदधाति।
रखता है।
भ्रमन्त्याः।
घूमने वाली की या घूमती हुई की।
छायापातेन।
छाया पड़ने से
अवरुध्यते।
रुक जाता है।
अपरत्र।
दूसरी ओर।
अवस्थितः।
स्थित।
विश्वसिति स्म।
विश्वास करता था।
प्रतिरोधस्य।
रोकने का।
पण्डितं मन्यानां।
स्वयं को भारी विद्वान मानने वालों का।
कालातिगामिनी।
समय को लांघने वाली। पृष्ठ संख्या सत्तानवे। अभ्यासः। अभ्यास संख्या एक। एक पदेन उत्तरत। क,
सूर्यः कस्यां दिशायाम् उदेति।
ख,
Aryabhatah स्य वेधशाला कुत्र आसीत्?
ग,
महान् गणितज्ञः ज्योतिर्विच्च कः अस्ति?
घ।
Aryabhatah एन कः ग्रन्थः रचितः? ङ। अस्माकं प्रथमोपग्रहस्य नाम किम् अस्ति?
अभ्यास संख्या दो। संधि विच्छेदं कुरुत। क,
ग्रन्थोऽयम्।
ख,
सूर्याचलः।
ग,
तथैव।
घ।
कालातिगामिनी। ङ। प्रथमोपग्रहस्य।
पृष्ठ संख्या अठानवे।
अभ्यास संख्या तीन। अधोलिखितपदानां विपरीतार्थकपदानि लिखत। क,
उदयः,
ख,
अचलः,
ग,
अन्धकारः,
घ।
स्थिरः, ङ समादरः,
अभ्यास संख्या चार। अधोलिखितानि पदानि आधृत्य वाक्यानि रचयत। क,
साम्प्रतम्,
ख,
निकषा,
ग,
परितः,
घ,
उपविष्टः, ङ कर्मभूमिः,
च।
वैज्ञानिकः।
अभ्यास संख्या पाँच। मञ्जूषातः पदानि चित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत।
यहाँ मंजूषा में पाँच पद दिए गए हैं। ये पद हैं नौकाम, पृथिवी, तदा, चला और अस्तम। इन्हीं पाँचों शब्दों से आगे के पाँच वाक्यों के रिक्त स्थानों को पूरा करना है।
क,
सूर्यः पूर्व दिशायाम् उदेति, पश्चिम दिशि च रिक्तस्थानं गच्छति।
ख,
सूर्यः अचलः, पृथिवी च रिक्तस्थानम्।
ग।
रिक्तस्थानं स्वकीये अक्षे घूर्णति।
घ।
यदा पृथिव्याः छायापातेन चन्द्रस्य प्रकाशः अवरुध्यते, रिक्तस्थानं चन्द्रग्रहणं भवति। न। नौकायाम् उपविष्टः मानवः रिक्तस्थानं स्थिराम् अनुभवति।
पृष्ठ संख्या निन्यानवे। अभ्यास संख्या छ। उदाहरणानुसारं पदपरिचयं ददत।
यहाँ उदाहरण में पद चंद्रस्य है, जिसका लिंग पुल्लिंग है, विभक्ति षष्ठी है और वचन एक वचन है। इसी प्रकार आगे के पाँच शब्दों में आपको लिंग, विभक्ति और वचन बताना है। ये शब्द हैं
क,
वेधशालायाम,
ख,
पृथिवी,
ग,
परंपरया,
घ।
त्रीणि, ङ, छायापातेन।
अभ्यास संख्या सात। मति शब्दस्य रूपाणि पूरयत।
यहाँ शब्द है मति। इस शब्द के संबोधन सहित आठ विभक्तियों और तीनों वचनों में निर्देश किया जाना है। जहाँ जहाँ रिक्तस्थानम कहा जाएगा, उन उन जगहों पर उचित वचन को भरना है।
विभक्ति प्रथमा,
मतिः मति मतयः,
विभक्ति द्वितीया,
मतिम रिक्तस्थानम मतीः,
तृतीया,
मत्या मतिभ्याम रिक्तस्थानम,
चतुर्थी,
रिक्तस्थानम मतिभ्याम मतिभ्यः,
पंचमी,
मत्याः अथवा मतेः रिक्तस्थानं रिक्तस्थानं।
षष्ठी,
रिक्तस्थानं मत्योः मतीनां।
सप्तमी,
मत्यां मत्योः मतिषु।
संबोधनम।
रिक्तस्थानं हे मती हे मतयः।
पृष्ठ संख्या सौ। योग्यता विस्तारः।
Aryabhatah को अश्मकाचार्य नाम से भी जाना जाता है। यही कारण है कि इनके जन्मस्थान के विषय में विवाद है। कोई इन्हें पाटलिपुत्र का कहते हैं तो कोई महाराष्ट्र का। Aryabhatah ने दशमलव पद्धति का प्रयोग करते हुए पाई का मान निर्धारित किया। उन्होंने दशमलव के बाद के चार अंकों तक पाई के मान को निकाला। उनकी दृष्टि में पाई का मान है तीन दशमलव एक चार एक छह। आधुनिक गणित में पाई का मान दशमलव के बाद सात अंकों तक जाना जा सका है। तदनुसार पाई बराबर तीन दशमलव एक चार एक छह नौ दो छह। भारतीय ज्योतिष शास्त्र। वैदिक युग में यज्ञ के काल अर्थात शुभ मुहूर्त के ज्ञान के लिए ज्योतिष शास्त्र का उद्भव हुआ। कालांतर में इसके अंतर्गत ग्रहों का संचार, वर्ष, मास, पक्ष, वार, तिथि, घंटा आदि पर गहन विचार किया जाने लगा। लगध, Aryabhatah, वराहमिहिर, ब्रह्मगुप्त, भास्कराचार्य, बाल गंगाधर तिलक, रामानुजन आदि हमारे देश के प्रमुख ज्योतिष शास्त्री हैं। आर्यभटीयम, सौर सिद्धांतः, बृहत संहिता, लीलावती, पंचसिद्धांतिका आदि ज्योतिष के प्रमुख संस्कृत ग्रंथ हैं। आर्यभटीयम। Aryabhatah ने चार सौ निन्यानवे ईस्वी में इस ग्रंथ की रचना की थी। यह ग्रंथ 20 आर्या छंदों में निबद्ध है। इसमें ग्रहों की गणना के लिए कलि संवत, तदनुसार चार सौ निन्यानवे ईस्वी में छत्तीस सौ कलि संवत को निश्चित किया गया है।
गणित ज्योतिष। संख्या के द्वारा जहाँ काल की गणना हो, वह गणित ज्योतिष है। ज्योतिष शास्त्र की तीन विधाओं, यथा सिद्धांत, फलित एवं गणित में यह सर्वाधिक प्रमुख है।
पृष्ठ संख्या 101।
फलित ज्योतिष। इसके अंतर्गत ग्रह, नक्षत्रों आदि की स्थिति के आधार पर भाग्य, कर्म आदि का विवेचन किया जाता है। वेधशाला। ग्रह, नक्षत्र आदि की गति, स्थिति की जानकारी जहाँ गणना तथा यांत्रिक विधि के आधार पर ली जाए, वह वेधशाला है। यथा जंतर मंतर।
परियोजना कार्यम। क,
योग्यता विस्तार में उल्लेखित विद्वानों की कृतियों के नाम का संकलन करें।
ख,
योग्यता विस्तार में उद्धृत पुस्तकों के लेखक का नाम बताएँ।
ग।
Aryabhatah के अतिरिक्त कुछ अन्य गणितज्ञों के नाम तथा उनके कार्यों की सूची तैयार करें।
Ruchira भाग तीन। अभी आप सुन रहे थे आठवीं कक्षा के लिए संस्कृत की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। प्रस्तुति C I E T N C E R T.